आपका स्वागा थे आज हमारे बीच में अर्चना शर्पा मेडम है जो कि होड टेक्नोलोजिस्ट है और पिछले तीन-चार सालों से हैपिनेस को बढ़ावा देने का काम कर रही है आपने रोशिया ब्लीस के नाम से एक कंपनी भी बनाई है जो पूरे और इंडिया में काम कर चांड रही है मेडम आप अपने बारे में बता ही कैसे आपने श्टार्ट किया के से आप इस चेत्र में आये और के से आपकी ज़दी श्टार्ट है अच्छली आवाय प्रफेशन मैं असोशियाट प्रफेसर थी एंजिनियरिंग कॉलेज में मैंने मास्टर्स किया हुआ है Computer Science Engineering में और 11 साल मैंने Engineering and Management Colleges में पढ़ाया है एक स्टेज पर आकर के मुझे फील हुआ कि कहीं कुछ एक बहुत बड़ा Missing Gap है हमारे समाज में उसको पूरा किया जाना चाहिए तो उस उदेश के साथ में मैंने अपनी ये कंपनी शुरू की आज से तीन साल पहले और ये काम शिरू किया happiness पर तो ये जब मैंने start किया था तो मेरा उदेश ही ये था कि मैं लोगों को अच्छा सोचना सिखाऊं कारण था कि हमें बच्पन से पढ़ना सिखाते हैं, बोलना सिखाते हैं, हमें खेलना सिखाते हैं, हमें ड्रेस अब होना सिखाते हैं, पर हमें कभी भी सोचना नहीं सिखाते हैं, तो मैंने इस काम को एक चालेंज की तरह लिया, और आज मैं ये एक ऐसा रास्ता है, जिस पर बहुत कम लोगों ने चलने की कोशिश की है और मैं इसके लिए एक माहौल क्रियेट करने की कोशिश कर रही हूं जो काफी चालेंजिंग है मेरे लिए तो ये मेरा काम है है happiness और positive thinking लोगों को art of thinking सिखाना, लोगों को सही तरीका सिखाना, सोचने का आप एक काफी unique idea के ओपर काम कर रहे हैं मैं समझता हूं कि यहां इंडिया में इतना famous नहीं हो पाया होगा आपका idea आपको initially लोग समझ नहीं पाये होंगे उनको बहुती नया subject लगा होगा और चुकि यहां पर इतना इस चेतर में काम नहीं हुआ है इंडिया में तो आपको कहीं नहीं अर्सफलता के भी आपने सामना किया होगा कुछ उतार शड़ाव भी आये होंगे तो आपने इन चीजों को केसे face किया जी देखिए जैसा कि मैंने आपको कहा कि यह एक ऐसा रास्ता है जिस पर बहुत कम लोग चले हैं अभी तक और इसका कोई market या कोई atmosphere हमारे है ही नहीं कि ऐसा भी कुछ होता है तो सबसे बड़ा challenge जो मैंने face किया कि जब मैं किसी को बोलती थी कि हम लोगों को सोचना सिखाते हैं तो बड़ा अश्यर करते थे लोग अरे यह भी कोई सीखने वाली बात है यह भी कोई सिखाने वाली बात है यह तो natural सी process है कि अपने आप ही हम सोचते हैं thoughts तो अपने आप अच्छा सोचने के लिए हमको सीखना पड़ेगा उसकी process होती है उसकी टिक्स होती है तो वो हम लोगों को सिखाते हैं और कैसे इसका प्रभाव आपकी personal life आपकी professional life पर पढ़ता है वो हम लोगों को बताते हैं इसमें मेरे कुछ ऐसे experiences भी रहे जहां पर बहुत highly educated लोग का as such कोई scope नहीं है यह तो ऐसे ही है ठीक है तो यह इन समस्याओं का मुझे सामना करना पड़ा जहां मुझे लोगों को यह समझाना पड़ा कि यह भी सीखने वाली चीज होती है इसको हम बहुत हलके में नहीं ले सकते हैं और ना ही हमको लेना चाहिए यही कारण रहा कि प साइंस एंजीनिरिंग में मास्टर्स मैंने किया है मैं अगर कोई IT कंपनी स्टार्ट करती तो बहुत सफल हो जाती अभी तक यह भी मुझे रिरी है फिल्ट थोड़ा सा यूनीक काम है थोड़ा सा अलग काम है अब लोगों को समझ में आ रहा है इसकी इंपॉर्टन समझ मे में आ रही है और आगे भी मुझे लगता है कि हमें बहुत सा पलता मिलने वाली है जैसा कि आपने बताया कि हैपिनेस एक बहुत बड़ा विशय है और गोवर्मेंट का भी इसने ध्याना करशीत किया और इतने इंपोर्टेंट सब्जेट होनी की वज़े से मध्यपदे शा शिवरा सिंग जी चोहान उन्होंने आनन मंत्रादय की स्थापना करी थी हैपिनेस मिनिष्ट्री उन्होंने 2015 में फॉर्म की थी और बहुत ही जोश के साथ उन्होंने हैपिनेस के ओकर काम स्टार्ट किया था कुछ उन्होंने प्रोजेक्ट भी प्रबोजर भी बुलवाय तो क्या जो गौवर्मेंट अभी हैपिनेस को बढ़ावा देने के लिए जो एफ़र्ट कर रही है वो सफिशेंट है क्या आपका क्या व्यू है इसके बारे में देखिए गौवर्मेंट ने एक बहुत अच्छा कदम उठाया है है हैपिनेस मिनिस्ट्री को लांच करके है ह देखे है हमारे देख की पहली है है इस्ट को सबसे पहले मद्द्प्र देश में इस्थापित हुई है और अगर्म आज दूसरे देखिए हमेंस के मुद्धे पर बात करें तो आप कभी देखिएगा वर्ल्ड हैपिनेस रिपोर्ट जो हर साल रिलीस होती है जिसमें लघव लगवग 156 देश पाटिसिपेट करते हैं, उसमें आप कभी सोचिए गा और देखिए गा कि इंडिया कहां स्टैंड करता है, हमारा देश कहां स्टैंड करता है, अगर आप देखें, तो पिछले तीन साल से हमारा देश गिरता चला जा रहा है इंडेक्स में, उसकी पोजीश सरकार नहीं अगर यह कदम उठाया है, हैपिनेस मिनिस्टी का, यह बहुत सरहानी यह कदम है, और मैं कहते हूं कि इस पर बहुत काम किया जाना है, क्योंकि अभी यह सिफ शुरुवात है, और मेरा सबसे पहला जो इसमें इंटेंशन रहेगा सरकार के लिए, कि आप एक सब सब्जेक्ट, सबी जगा लांच करिए, हमारे स्कूल के बच्चों को बच्पन से ही, राइट फॉम सिक्स स्टांडर्ड, हैपि कैसे रहा जाए, आर्ट ओफ थिंकिंग सिखाना शुरू करिए, कॉलेज में एक सब्जेक्ट बिनाए, अगर हम हावर्ड की बात करें, जो कि काम करना है, अभी बाचिट में आपने बताया कि आपकी कंबणी जो है, वो आट आफ थिंकिंग के ओपर भी काम कर रही है, मुझे यह बहुत नया कॉंसेप् लग रहा है, क्योंकि हमने आट आफ लिविंग के बारे में सुना, और भी बहुत सारे कॉंसेप्ट बहुत चल तो यह art of thinking exactly क्या है और आपके कहां कहां पर प्रोग्राम चल रहे हैं और क्या उंका आउट्पूट रहा प्रोग्राम का देखिए जब मैंने अपनी जर्णी शुरू की लोगों को अच्छा सोचना सिखाएंगे इस कॉंसेट पर इसकी शुरुवात ऐसे हुई कि आज अगर हम personality development की बात करें colleges में बहुत सारे proposals आते हैं कि हम personality development students को सिखाएंगे attitude building हम students को सिखाएंगे बहुत सी चीज़ें हम सिखाएंगे how to dress up हम उनको सिखाएंगे लेकिन अगर हम ध्यान से देखिए तो इन सब चीज़ों की जड़ कहां है इसकी जड़ है हमारी सोच में हमारी जो root है that is our thinking तो thinking process हमें कभी सिखाई नहीं गई है वो तो हम already for granted लेकर के चलते थे आर्ट ओफ लिविंग का जैसे आपने का वो तो एक बहुत ही wonderful organization actually and वो लोग बहुत अच्छे अच्छे programs और courses कराते हैं आर्ट ओफ लिविंग और आर्ट ओफ तिंकिंग में जो एक minor सा में difference आपको बताना चाहूंगी कि वो यह है कि हम जड़ से शुरूबात कर रहे हैं किसी भी पेड़ पर सीधा आप branch पर जाएं किसी डाली पर जाएं फूल पर जाएं टॉप पर जाएं नहीं हम जड़ से शुरूबात कर रहे हैं और उसको हमने नाम दिया है art of thinking हमारे समाज में चाहे crime हो या कोई भी problem हो challenges हो सारी की सारी चीजें हमारी सोच से जुड़ी हुई हैं तो क्यों ना हम अपनी सोच से शुरूबात करें आज हमारे जो programs हैं यह बहुत diversified sectors में चल रहे हैं हमारे programs, corporate में होते हैं जिसमें pharmaceutical companies हैं जिसमें manufacturing companies हैं जिसमें banks आते हैं हम Indian Army में भी पर्व्रग्राम देते हैं निंकम टैक्स OFFICES में पॉलिस देपार्टमेंट में देते हैं हम लोग स्कूल में देते हैं Education में देते हैं बहुत सारी जगाओं पे हमारी programs होते है तो इतनी जगह पर, including jail, मैंने jail में भी programs दिये हैं तो इतनी अलग-अलग diversified sectors में program देने के बाद मुझे ये समझ में आया जहां पर एक तरफ आप police वालों को positive thinking पर program दे रहे हैं वहीं आप दूसरी तरफ जेल के अंदर बंद लोगों को दे रहे हैं तो ये जो journey रही, इसमें मुझे ये clear समझ में आया कि हर इंसान को चाये, किसी भी sector का हो, किसी भी age group का हो positive thinking की बहुत requirement है, बहुत ज़रूरी है और आगे मैं इसका बहुत अच्छा scope देखती हूँ Women Empowerment एक बहुत broad topic है, बहुत सारी government इसके ओपर काम कर रही है भारत में तो इसका एक बकाईदा मंत्रा लए भी है, महिला इव बालविकास मंत्रा लए उसके बावजूद भी यहां पर देखा जाए तो Women Empowerment नहीं हो पाया है हाला कि कई feminist लोग इस पे जो है, अल्यडी वर्क भी हो रहा है तो Women Empowerment के बाले में आपकी क्या राय है और आपनी जो प्रोग्राम स्टार्ट किया, क्या उससे Women Empowerment होगा? देखिए Women Empowerment, आच्छी मैं तो यह बोलती हूँ कि हम सभी को Empowerment की बहुत जरूरत है चाहे Men हो चाहे Women हो, हमारे प्रोग्राम्स तो सभी के लिए हैं Women Empowerment की जब हम बात करते हैं तो आज अगर हम महिला दिवस से ही शुरुवात करें एक हमारा जो International Women's Day Celebrate किया जाता है वो एक दिन किया जाता है और मैं बोलती हूँ कि ठीक है Celebration के लिए एक दिन ठीक है लेकिन पूरे साल बर क्यों ना हम कुछ ना कुछ ऐसा करें जहां महिलाओं को आगे बढ़ाएं केवल एक तिन के लिए उनको Felicitate कर देने से हम Empower नहीं होने वाले हमको पूरे साल बर की एक तयारी रखनी पड़ेगी और इसमें Women को आगे बढ़ाने के लिए ना सिर्फ वो Men आगे आएं बलकि खुद Women भी आगे हैं जो Women already strong हैं जिन्होंने एक मुकाम हासिल किया है अपनी जिन्दगी में वो अपने जैसे और क्रोंस तयार करें अपनी जैसी और महिलाओं तयार करें और उनको पुष करें कि वो भी आगे कुछ कर पाएं तो Women Empowerment के जिम्मेदारी सिर्फ आद्नियों पर नहीं है बड़कि महिलाओं पर भी है ऐसा मेरा मानना है और Women Empowerment पर जितना काम हमारे देश में हो रहा है जिस स्पीड से हो रहा है देखकर बहुत अच्छा लगता है अज महिलाओं को इतना सम्मान मिलता है महिलाओं को इत अच्छा फ्युचर देखती हूं अपने कंट्री गास अपकी संस्था के आगे के क्या प्लान है अभी आपने बताया कि आप राश्टी स्थर के काम कर रहे हैं और क्या इसको एक्टेंड करेंगे भाविश में और आप अपने काम को कहा तक ले जाना चाह रहे हैं अभी हम हम लोग नेशनल लेवल पर काम कर रहे हैं अफकॉस पैन इडिया हमारे प्रोग्राम्स होते हैं अलग अलग सेक्टर्स में होते हैं अलग अलग वर्गो के लोगों में होते हैं हम अपने प्रोग्राम्स के पहले लोगों की समस्याओं को समझते हैं कि उनकी जो वर्क प्ले अपने प्रोग्राम्स को लांच कर रहे हैं, हम अश्या से स्टार्टिंग का इश्या की दूसरी कट्नी से स्टार्ट करने वाले हैं और मेरा अनुभव यह कहता है कि मैंने जब भी अपने प्रोग्राम्स की बात बाहर के लोगों से की है, मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला है उनका जो इंट्रेस्ट लेवल होता है, आर्ट ओफ थिंकिंग के प्रोग्राम्स को लेकर के वो हमारे देश के लोगों की तुलना में बहुत जादा होता है तो मुझे लगता है कि बाहर मुझे बहुत सबलता मिलेगी, ऐसा मेरा अनुभव है और हम बहुत जल्दी एशियन कंट्रीज में लॉंच होंगे और उसके आगे भी हम जाने की बिल्कुल कोशिश करेंगे जैसा कि आपने बताया कि आपकी संस्था थौट टेक्नोलोजी के उपर लंबे समय से काम कर रही है जो की एक नया विशय है तो यह थौट टेक्नोलोजी आखिर है क्या और क्या काम आप कर रहे है देखिए थौट टेक्नोलोजी एक्चिली ऐसी डिवाइसे होती है जो आपके थौट से इंपुट लेकर के काम करती है इसके मैं आपको कुछे दारन देना चाहूंगी कि जैसे आप लोगों ने देखा होगा हमारे जन्द्रली शादियों में देखे जाते हैं जिनको हम अपने हाथ में एक रिमोट लेते हैं और उससे ब्लै करते हैं उड़ाते हैं उसको तो आने वाले टाइम में हम अपने विचारों से टेकनोलोजी को कैसे यूज़ कर पाएंगे, उसको हम थौट टेकनोलोजी बोलते हैं, तो ऐसा दुरोड भी बन गया है, रेशियन साइंटिस्स ने इतने बनाया है, जो सिर्फ सोचती है और दोड उसके सोच के हिसाब से काम करता है, यह बहुत इंटरस्टिंग उसने प्रज तोट्स एजन इंपुट इन डिवाइसेज में दिये जाएंगे, यानि आपके मुबाइल, आपका लाप टॉप आने वाले टाइम में आपके तोट्स के विसस पर काम करेगा, आप सोचेंगे और वो काम करेगा, हम ऐसे टाइम में एंटर होने वाले हैं, यह हमारा भविश थोट्ट टिकनोलोजी, और हमारी जो कंपनी है, हमारे इसमें दो वर्टिकल्स हैं, एक वर्टिकल में हम लोग रिसर्च कर रहे हैं, ऐसी और थोट्ट टिकनोलोजी डिवाइसेज बनाने पर, और दूसरा वर्टिकल है हमारा जिसमें आप आर्ट ओफ थिंकिंग की स्ट्रेस मानेजमेंट जीखना जाएगे आज गमासान के स्टुडियो में अर्चना शर्मा मेडम जो कि लंबे समय से हैपिनेस को पड़ावा देने के लिए काम कर रही है वो आये और उन्होंने विशेस रूप से आर्ट आप थिंकिंग और about thought technology के बार में पताया जो कि एख beher dei interesting subject हे जिसमें काफी काम होथी हें बी इंडिया में मैं समझता हूँ कि यह हमारे audience के lихy बहुत beher interesting subject हे और हमारे जो audience हیں इससे निशिती फायदा उठाईए बहुत भुत थेंभी आख़डू अबड़ चनल और प्रेस्ट बेल इकन फोर मोर अपड़ेट